बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री Satguru महाराज की। कहे इंद्रावती नरसैया वचन, जो जोइए करीने चित, धणिए जे धन आपियूं, काई करी आपणने हित, काई करी आपणने हित। राग धनाश्री। Prem सेवा वाले प्रगट कीधी, व्रजतणी आवार। प्रणाम प्रणाधार सुंदर साथ जी। Shri Prannath-Gyanpeeth के वार्षिक उत्सव के कार्यक्रम में हम सभी यहाँ पर ब्रह्मवाणी की चर्चा, ब्रह्मवाणी में जिस Prem और सेवा के विषय में बताई गई है उसका आचरण तथा चितवनी के माध्यम से कुछ दिनों के लिए ही सही माया से अधिक से अधिक समय तक अलग होकर के राज्य को समय देने के लिए यहाँ उपस्थित हुए हैं। और विशेष रूप से यह जो सप्त दिवसीय कार्यक्रम है, इसमें प्रतिदिन कम से कम दो अलग अलग ग्रंथों की चर्चा रहेगी। इस तरह से सात दिनों में हम संपूर्ण ब्रह्मवाणी के चौदह अलग अलग ग्रंथों की चर्चा सुनेंगे। और उसी क्रम में आज का यह पहला मंच है, पहली चर्चा है, तो हम सबसे पहला जो ग्रंथ है ब्रह्मवाणी का, उसमें से रास ग्रंथ की चर्चा श्रवण करेंगे। रास ग्रंथ का यह चौथा प्रकरण है और इस प्रकरण में अक्षरातीत धामधनी श्री राज जी श्री इंद्रावती जी के माध्यम से हम सभी सुंदर साथ को, हम सभी ब्रह्म सृष्टि का दावा करने वाले सुंदर साथ को Prem और सेवा सिखा रहे हैं और कह रहे हैं, कि हमारे प्रियतम अक्षरातीत धामधनी श्री राज जी ने ब्रज की लीला में जो Prem और जो सेवा गोपियों के अंदर थी उसको जागनी के ब्रह्मांड में प्रकट कर दिया है। और विशेष रूप से कह रहे हैं कि वचन विचारी ने जोइए। बहुत सारे सुंदर साथ ऐसे हैं जो भारत के भिन्न भिन्न प्रांतों से यहाँ पर उपस्थित हुए हैं या भविष्य में इस चर्चा को देखने वाले हैं। चूंकि रास ग्रंथ गुजराती भाषा में अवतरित हुई है, इस वजह से कुछ शब्दों का अर्थ आपको पता नहीं होगा पहले से, तो उसको कृपया ध्यान से सुने। वचन विचारी ने जोइए, जोइए अर्थात देखिए। काई नरसैया तणा निर्धार, नरसैया के वचन को यदि हम विचार करके देखें, क्योंकि उन्होंने ब्रज की लीला का वर्णन किया है अपने भजनों के माध्यम से, रास की लीला का वर्णन किया है, तो उससे हमें पता चलता है कि ब्रज लीला में किस तरह से Prem और सेवा की महत्ता थी। Prem और सेवा की ही लीला थी वह। ये अलग बात है कि उस समय ज्ञान नहीं था, पहचान नहीं थी, लेकिन सोचिए कि एक तरफ हम कहते हैं कि Prem प्रकट होने के लिए, हृदय में Prem प्रकट होने के लिए पहचान होना आवश्यक है, जबकि ब्रजमंडल में वह पहचान नहीं थी, वह ज्ञान नहीं था, फिर भी गोपियों ने श्री कृष्ण जी से Prem करके दिखाया। और उस Prem का उदाहरण यहाँ पर लेने के लिए कह रहे हैं कि Prem सेवा वाले प्रगट की थी ब्रज तणी आवार। कैसा Prem श्री कृष्ण जी से गोपियां करती थी और किस तरह से सेवा करके वह रिझाती थी। और यहाँ सेवा का तात्पर्य ये नहीं है, कई बार हम क्या सोचते हैं कि सब अपने अपने स्तर पर जो शरीर से सेवा करते हैं, शरीर से सेवा करने का मतलब है कि जैसे साफ सफाई, रसोई या भोजन परोसने की सेवा हो गई, ये सारी व्यवस्था करने वाले सुंदर साथ जब सेवा के विषय में सुनते हैं तो उनको लगता है कि यही सेवा है। जो सुंदर साथ बौद्धिक रूप से सेवा करने वाले हैं, चाहे वह ज्ञान के चर्चा प्रवचन की सेवा हो या फिर लेख इत्यादि लिखने की सेवा हो, तो उनको लगता है कि अच्छा, सेवा का मतलब ये है। जो आर्थिक रूप से सेवा करने वाले हैं उनको लगता है कि सेवा का तात्पर्य ये है।
जबकि सेवा किसी कार्य विशेष को नहीं कहते कि आपने ये काम कर दिया तो ये सेवा हो गई और ये काम कर दिया तो ये सेवा नहीं, ऐसा नहीं। सुंदर साथ और समाज की आवश्यकता के अनुसार जहां जैसी आवश्यकता हो उस आवश्यकता की पूर्ति करना ही सेवा है। जहां धन की, अर्थ की आवश्यकता है वहां धन की सेवा का महत्व है। जहां शरीर की सेवा की आवश्यकता है वहां उसी का महत्व है। जहां ज्ञान की सेवा की आवश्यकता है वहां ज्ञान की सेवा का महत्व है। जैसे मान लीजिए कि वर्तमान में आप सब बैठे हुए हैं पंडाल में, मैं मंच पर बैठा हुआ हूँ और मैं राज्य की कृपा से थोड़े बहुत शब्दों के माध्यम से वाणी के भाव को आप तक पहुंचा रहा हूं। ये ज्ञान की सेवा है, क्योंकि अभी मंच का समय है और अभी इस सेवा की आवश्यकता है, तो अभी के लिए ये सेवा है। जो सुंदर साथ वीडियोग्राफी का कार्य कर रहे हैं उनके लिए वो सेवा है, क्योंकि समय की आवश्यकता है। दूसरे सुंदर साथ जो यहाँ नहीं पहुंच पाए हैं उन तक वाणी का ज्ञान पहुंचाने के लिए वो सेवा कर रहे हैं, तो वो भी सेवा है। अब बहुत सारे सुंदर साथ ऐसे हैं जो ये सोचते हैं कि चर्चा सुनने की इच्छा तो उनकी भी होती है, लेकिन उनका मानना यह है कि अगर हम भी मंच पर चले जाएं तो जो सुंदर साथ मंच पर बैठकर चर्चा कर रहे हैं और जो पंडाल पर बैठकर चर्चा सुन रहे हैं उनके भोजन की व्यवस्था कैसे होगी? क्योंकि कहते हैं ना, भूखे भजन न होए गोपाला। एक बार तो कर लेंगे लेकिन पूरे दिन तो नहीं कर सकते और पूरे सप्ताह भर नहीं कर सकते। तो यह भाव लेकर के कि चाहे हम चर्चा बाद में सुन लेंगे, रिकॉर्डिंग सुन लेंगे, लेकिन हम कोई बात नहीं, जो सुंदर साथ यहाँ नहीं आए हैं उनकी सेवा करते हैं, तो वह भी सेवा है। फिर मान लीजिए एक उदाहरण, छोटी छोटी बातों से, छोटे छोटे उदाहरणों से बात समझ में आती है। यहाँ पर बैठ कर के हम चर्चा कर रहे हैं तो माइक की आवश्यकता है, साउंड सिस्टम वाले भैया आए हैं, कैमरे से रिकॉर्डिंग हो रही है, आप पंडाल में बैठ करके चर्चा सुन रहे हैं, पंखे चल रहे हैं, उसके लिए जनरेटर लगा हुआ है। अब इन सब की आवश्यकता की पूर्ति के लिए तो कहीं ना कहीं से धन आया ही होगा, तो वहां धन की आवश्यकता है। तीनों प्रकार की सेवा हो गई। अर्थ की सेवा का अपना महत्व है, शारीरिक सेवा का अपना महत्व है और बौद्धिक सेवा का अपना महत्व है। आर्थिक रूप से और बौद्धिक रूप से सेवा करने के लिए भी वह व्यक्ति आपको प्रेरित करता है जो बौद्धिक सेवा कर रहा है। इसका तात्पर्य क्या है कि ये तीनों सेवाएं आपस में इस तरह से जुड़ी हुई हैं कि एक के बिना दूसरी सेवा हो नहीं सकती और वह अधूरी मानी जाएगी।
अब वह जो सेवा है, ब्रज की गोपियों ने हमारे सामने सिखापन दी है, हमें शिक्षा दी है। कैसे? क्योंकि सेवा का तो वर्णन हमने सुना, साथ में एक शब्द और जुड़ गया, Prem. हम सेवा तो करते हैं, लेकिन साथ में Prem न होने से वह सेवा सेवा नहीं रह जाती फिर। और ये उदाहरण मैं बार बार देता हूं, इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे सुंदर साथी यहाँ उपस्थित हैं जिन्होंने लगभग पिछले दो ढाई महीने बीतक से पहले लगातार जूम मीटिंग के माध्यम से चर्चा सुनी है। उनको शायद ये उदाहरण सबको याद होंगे कि जैसे एक घर में माता भी खाना बना करके अपने बच्चे को खिलाती है, वह भी एक काम है। और एक अगर घर में बाई रख दिया जाए, मेड या नौकरानी, तो वह भी खाना बना करके तो खिलाएगी, लेकिन दोनों में फर्क क्या होगा? काम तो वही कर रहे हैं, आटा वही है, चूल्हा वही है, बेलन चौकी वही है, सब्जी में पड़ने वाले मसाले, नमक सब वही है, लेकिन दोनों में फर्क किस चीज का है? Prem का। और Prem से फर्क कितना पड़ता है, इसको एक उदाहरण से समझ सकते हैं कि एक बच्चा रोज दो रोटी खाता होगा और एक दिन अगर वह कहे कि माँ आज मुझे एक रोटी और खानी है, अब माँ को तो अंदाजा दो ही रोटी का था, उसने उतना ही आटा गूंथ के तैयार किया था, लेकिन अब फिर से आटा गूंथना पड़ेगा। दोबारा आटा गूंथने में माँ को खुशी होगी या दुख होगा? खुशी होगी। और अगर यही बात बाई को कहा जाए तो कर तो देगी, क्योंकि तनख्वाह सैलरी का सवाल है, लेकिन मन ही मन वह बड़बड़ाती रहेगी कि कितना भुक्खड़ है, पहले नहीं बता सकता था, अगर तीन ही रोटी खानी थी तो पहले बता देता, मुझे डबल डबल मेहनत करवा रहा। दोनों में फर्क हुआ। और जब हम भोजन करते हैं तो सिर्फ अनाज का, अन्न का ही महत्व नहीं होता, उस भोजन बनाने वाले, परोसने वाले, खिलाने वाले सबकी भावनाओं की जो तरंगे हैं, जिसको हम आजकल की भाषा में कहें तो वाइब्रेशन, उसका भी फर्क पड़ता है। इसीलिए Prem सेवा की बात की गई है। और वह Prem सेवा किस तरह से, कैसे? जैसे ब्रज में गोपियों ने किया था।
और Prem कोई सिखाने वाली चीज नहीं है कि ऐसे करो, हृदय में अपने आप आने वाली चीज है। हाँ, उसके लिए इस जागनी के ब्रह्मांड में तो पहचान की आवश्यकता है। हाँ, ब्रज में क्या था? एक आकर्षण था। नाम क्या है जिसके प्रति आकर्षण है, उसका नाम क्या है? कृष्ण। और कृष्ण का अर्थ ही यही होता है, यह कर्षयति आकर्षयति स कृष्ण, जो सबको अपनी ओर आकर्षित करे उसे कृष्ण कहा जाता है। तो ब्रज में एक स्वाभाविक आकर्षण था, उस आकर्षण के कारण सभी गोपियों का उनके प्रति लगाव था, स्नेह था, Prem था। और उस Prem के लिए, उस Prem को पाने के लिए वह सारी सेवा करती थी। बहुत सारे सुंदर साथ ऐसे हैं जिनको लगता है कि सेवा से राज्य मिलेंगे, ये भी सही नहीं है। किसी को लगता है कि चितवनी करने से राज्य मिलेंगे, ये भी सही नहीं है। वास्तविकता ये है कि राज्य तो मिले ही हुए हैं, हमसे अलग तो है नहीं। हम कहते हैं ना, शाहरग से नजीक हक आड़ो पट न द्वार। गीता में कृष्ण जी कहते हैं कि ईश्वर सर्वभूतानां हृदय देशे अर्जुन तिष्ठति, कि वह तो हमारे हृदय देश में है, प्राण नली से भी निकट है। तो ऐसा नहीं है कि राज्य इससे मिलेंगे उससे मिलेंगे, ऐसा नहीं, वो हमसे मिले ही हुए हैं। हाँ, सेवा से और चितवनी से हम उनसे मिलते हैं, वो तो हमसे मिले ही हुए हैं, अलग हैं ही नहीं, लेकिन हम उनसे अलग हुए हैं। बीच में एक पर्दा है, वह चाहे अज्ञानता का कह लीजिए, चाहे वह अहंकार का समझ लीजिए, चाहे माया का समझ लीजिए, बात एक ही है कि मोह अज्ञान भरमना करम काल और शून्य, ए नाम सारे नींद के निराकार निर्गुण। तो सब एक ही चीज है। अब सेवा और चितवनी से होता क्या है, वो जो पर्दा है अहंकार का, वह जो पर्दा है अज्ञानता का, वह समाप्त होता है। दोनों में एक ही जैसा कार्य है। हाँ, ये है कि सेवा करने से अहंकार समाप्त हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं कि हम मेहनत कर रहे हैं वह सेवा है। अब बात सेवा की चल ही रही है तो थोड़ी सी चर्चा सेवा की व्याख्या के विषय में ही किया जाए।
एक संसार का सिद्धांत है सर्वमान्य, इस बात को बहुत ध्यान से सुनने की और समझने की आवश्यकता है। संसार का ये सिद्धांत है, आप भौतिक रूप से देख लीजिए चाहे आध्यात्मिक रूप से। आध्यात्मिक हिसाब से भी देखा जाए तो ये कहा जाता है कि अवश्य में वो भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम, आपके द्वारा किए गए शुभ और अशुभ, अच्छे और बुरे हर प्रकार के कर्मों का फल आपको भुगतना पड़ता है। और अगर विज्ञान के हिसाब से देखें तो भौतिक विज्ञान में भी ये कहा जाता है कि every action has each and equal reaction, जैसा किया जाता है उसका उसकी वैसी ही प्रतिक्रिया होती है। अब आप सेवा कर रहे हैं तो उसकी भी प्रतिक्रिया तो होगी, और जिस इच्छा के साथ में आप सेवा कर रहे हैं प्रतिक्रिया भी वैसी ही होती है। मैं ये बात इसीलिए कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारे सुंदर साथ को ऐसा लगता है कि सेवा तो हम वर्षों से कर रहे हैं, चितवनी भी हम वर्षों से कर रहे हैं, दोनों में परिणाम क्यों नहीं निकलता है? दोनों के परिणाम न निकलने का कारण अलग अलग है। सेवा का परिणाम न मिलने का कारण भी अलग है और चितवनी के संबंध में भी अलग कारण है। हम दोनों में चर्चा करते हैं। सेवा जब हम करते हैं तो तीन तरह की इच्छा होती है। एक, क्योंकि सेवा और काम में सिर्फ भाव का फर्क है। जब आप परिश्रम कर रहे हैं और उस परि, परिश्रम के बदले में आपको अगर चाहिए मेहनत आना, वेतन कहते हैं, सैलरी कहते हैं, तो उसी की प्राप्ति होती है। अगर आपको चाहिए प्रतिष्ठा कि हम सेवा कर रहे हैं, तो जैसे मान लीजिए कि हम लगातार रह करके शरीर से सेवा कर रहे हैं, रसोई घर में सेवा कर रहे हैं, आपके अंदर ही अंदर ये भावना है कि लोग हमें देखें, हमारा समाज में नाम हो, उसकी भी प्राप्ति होगी। मंच पर आपको सम्मानित किया जाएगा, फूल हार पहनाया जाएगा, लोगों के बीच में वाहवाही मिलेगी कि देखिए ये कितनी सेवा करते हैं। इसी तरह से आर्थिक सेवा के विषय में भी बात करें तो आर्थिक सेवा के संबंध में भी आपके मन में ये भाव हो सकता है कि लोग मेरी सेवा को जाने, लोग मेरा नाम अनाउंस करें, तो वह भी मिलेगा आपको, वैसा सम्मान भी मिलेगा। तो पहले में मिला आपकी सेवा के बदले में वेतन, दूसरे में मिला आपकी सेवा के बदले मिली प्रतिष्ठा, अब तीसरा क्या बचता है? अगर दोनों से आप अलग हो गए, आपको न पारितोषिक चाहिए, न मेहनताना चाहिए और न प्रतिष्ठा चाहिए, तब जाकर के राज्य का Prem मिलेगा। क्यों?
ऐसा इसलिए क्योंकि मान लीजिए उदाहरण के लिए प्रकाश की वाणी में इस संसार में Prem सेवा के द्वारा राज्य को रिझाने को सूत काटने की संज्ञा दी है। मान लीजिए कि आपने शेर भर सूत काट लिया, आधा शेर का आपने पैसा ले लिया, आधे शेर की आपने प्रतिष्ठा ले ली, बचा कितना? कुछ नहीं, जीरो। अब राज्य के पास तक क्या पहुंचा? कुछ नहीं। इसलिए यदि हमें सिर्फ राज्य चाहिए, यदि हम राज्य से सिर्फ राज्य को मांगना चाहते हैं, तो फिर हमें न इस संसार में प्रतिष्ठा की इच्छा होनी चाहिए, न उस कार्य के बदले में किसी पारितोषिक की, किसी इनाम की इच्छा होनी चाहिए। हाँ, अब होता क्या है कि आपके अंदर अगर इच्छा नहीं भी होगी तो कई बार सम्मान मिल जाता है, वो अलग बात है। सुंदर साथ को, दूसरे सुंदर साथ को, आने वाली पीढ़ी को प्रेरणा देने के लिए आपका सम्मान होता है, आपके बिना चाहे तो वह अलग बात है, उसकी इच्छा आपने नहीं की थी तो आपका क्रेडिट कहीं नहीं जा रहा, बचा हुआ, चिंता करने की आवश्यकता नहीं। लेकिन यदि हमारे अंदर इच्छा है इन दोनों चीजों की, तो तीसरी इच्छा पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि वाणी में स्पष्ट रूप से कहा कि अर्श लो या दुनिया दो पाइए न एक ठौर, दोनों एक साथ नहीं पा सकते। आप चाहें कि हमें दोनों चीजें मिल जाए, हम जो सेवा कर रहे हैं उसके बदले संसार में भी सम्मान मिल जाए और राज्य की राज्य का Prem ही मिले, ये संभव नहीं होगा। हाँ, यदि केवल राज्य के Prem की ही इच्छा करते हैं तो संसार में सम्मान तो बहुत छोटी बात है। राज्य स्पष्ट रूप से ब्रह्म सृष्टियों के लिए कहते हैं ना कि ज्यों मेरी सुध दियो औरों को, तित चले तुम्हारा हुक्म। लेकिन इतना सुनने के बाद में भी हम उस हुक्म चलने की लालसा से करते हैं, फिर वहां हम गलत हैं। बिल्कुल छोटी छोटी ये बारीकियां हैं जिसको ध्यान में रखने की आवश्यकता है, और इन छोटी छोटी चीजों से ही हम फिसल जाते हैं। जैसे चाहे ट्रक का टायर हो चाहे बाइक का, उसको पंचर करने के लिए एक छोटा सा पिन ही काफी होता है। टाइटेनिक जैसे बड़े जहाज को डुबोने के लिए भी छोटा सा छिद्र काफी होता है। इसी तरह से हम में भले ही बहुत सारे गुण हों, लेकिन इन कुछ कमियों की वजह से भी हमारी नैया डूब सकती है। इसीलिए ब्रज मंडल की ब्रज वधुओं से, गोपियों से शिक्षा लेने की आवश्यकता है, क्योंकि उनको और किसी चीज की आवश्यकता नहीं थी और किसी चीज की इच्छा नहीं थी। वह घर का भी काम करते थे तो क्यों करते थे कि हम जल्दी से जल्दी काम निपटा लें ताकि हमें छुट्टी मिले कृष्ण जी से मिलने जाने की। सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त जिसको हम कहते हैं, चार साढ़े चार बजे का जो समय होता है, ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके सारा काम निपटा लेते थे ताकि दोपहर को हम फ्री रहें, हमारे पास समय रहे कि जब भी कृष्ण जी बांसुरी बजाएं, जब भी हमें बुलावा आए, हम जा सकें। और आज हमारे साथ क्या होता है, कल भी श्री राज प्रकटन महोत्सव के उपलक्ष्य में हमने चर्चा सुनी थी ब्रज में, और ये बात मैं बार बार कहा करता हूं, हो सकता है सुंदर साथ सुनते सुनते कान पक गए हों, लेकिन फिर भी कहना तो जरूरी है कि ब्रज में हम कृष्ण जी से मिलने के लिए बहाने ढूंढते थे और यहां न मिलना पड़े इसलिए हम बहाने बनाते हैं कि ये काम है इसकी वजह से छुट्टी नहीं मिल रही है, जॉब से छुट्टी नहीं मिल रही है, या बिजनेस हमारा धीमा पड़ रहा है, घर में ये काम है वो काम है। और यहाँ तक कि मान लीजिए, चलिए इतनी बात समझ में आती है कि जिनकी जॉब है उनकी जॉब छूटने की संभावना रहती है, लेकिन जो सामान्य रूप में एक खेती किसानी करने वाले सुंदर साथ है वो समय निकाल सकते हैं थोड़ा बहुत आगे पीछे करके। मान लीजिए कि एक हफ्ते का कार्यक्रम है और अनाउंसमेंट तो एक महीने पहले की जाती है, तो दो चार दिन का एडजस्टमेंट तो हम कर सकते हैं, लेकिन उनको भी उनका भी कहना ये होता है कि देखिए हमारे घर में गाय हैं, हमारे बिना किसी और को दूध नहीं देती है, हमारे घर की भैंस है वो हमारे बिना किसी को दूध नहीं देती है, हमारे बच्चे हमारे बिना खाना नहीं खाते, हमारे बच्चे हमारे बिना सोते नहीं हैं। ऐसा करते करते पूरा जीवन निकल जाता है। लेकिन ब्रज में गोपियों की हालत ऐसी नहीं थी, वो कार्य सारा करते थे, उन्होंने कहीं उपनिषद नहीं पढ़ा, कोई वेद नहीं पढ़ा, लेकिन उनको पता था कि कार्य करते हुए भी एक उपनिषद का कथन है, उसमें कहा है कि न कर्म लिप्यते नरे, कर्म करते हुए भी मनुष्य को उस कर्म में लिप्त नहीं होना चाहिए। जैसे हम कहते हैं ना, ज्यों जल भीतर कमल रहे जल में बूढ़त नाही, साधु जग में रहत भी लिप्तवान हो नाही। जगत के सारे काम करते हुए भी जगत में लिप्त न होना। गोपियों को कोई ये पढ़ाने नहीं गया था, उन्होंने कोई संतों की वाणी नहीं पढ़ी, कोई वेद दर्शन उपनिषद नहीं पढ़े, लेकिन उनकी रहनी ऐसी थी। और जब ब्रज में ऐसी रहनी थी, पूरे ग्यारह साल बावन दिन की रहनी उनकी ऐसी थी, इसीलिए रास के वो पात्र बन पाए। अगर ऐसी रहनी नहीं होती तो रास के वो अधिकारिणी नहीं बन पाती।
क्योंकि जब बांसुरी बजी, सबको पता है, रास की वाणी सबने पढ़ रखी है, रास की चर्चा सबने सुन रखी है। क्या कहा है कि कोई सखी पति को नहला रही थी, बच्चे को नहला रही थी, वहीं पे लोटा छोड़ दिया उन्होंने और वहीं के वहीं भागे। क्यों? कोई भोजन करा रहे होंगे, वहीं से निकल पड़े। वो भी तो सोच सकते थे कि देखो हमारे बच्चे हैं, हमारे पति हैं, हम उनके घर में गाय कम थी। क्या कहते हैं हम, भागवत में तो यहाँ तक लिखा है, हाँ भले ही वो अतिशयोक्ति का प्रयोग है, लेकिन कहा जाता है कि सवा लाख गाय के वो मालिक हुआ करते थे। चलिए सवा लाख ना सही तो दर्जनों गायें तो प्रत्येक घर में रहती थी, तभी तो वो ग्वाल बाल थे ना। गोपियां उनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो गायों का पालन करते थे। तो आज के जैसी अवस्था तो थी नहीं, लेकिन फिर भी वह बंधन में इसीलिए नहीं बंधी क्योंकि ये बंधन छोड़ना इतना सरल काम नहीं है। पूरे ग्यारह साल बावन दिन का अभ्यास था उनका। जब से कृष्ण जी से मिली तब से उनके सभी कामों को करते हुए भी केंद्र बिंदु में कृष्ण जी ही हुआ करते थे। और कृष्ण जी का मतलब उनके अंदर विराजमान राज्य का आवेश। इसीलिए इंद्रावती जी इन, इस प्रकरण के माध्यम से हमें समझा रही हैं कि Prem सेवा वाले प्रगट कीधी ब्रज तणी आवार, वचन विचारी ने जोइए काई नरसैया तड़ा तणा निर्धार। नरसैया के वचनों को यदि हम विचार करके देखें तो निश्चित रूप से हमें पता चलता है कि हम राज्य ने इस जागनी के ब्रह्मांड में ब्रज की Prem सेवा को प्रकट कर दिया है, जाहिर किया है सबके बीच में कि हमें भी वह रास्ता अपनाना है। और यदि हम उस रास्ते को अपना पाए यहाँ पर, तो फिर जैसे बहुत सारे सुंदर साथ एक चौपाई कहते हैं ना, जब भी पूज्य स्वामी जी चितवनी की बात करते हैं या जब भी किसी के भी मुख से चितवनी की चर्चा होती है तो कुछ सुंदर साथ मन ही मन तर्क कर रहे होते हैं कि स्वामी जी बार बार चर्चा चितवनी की बात क्यों करते हैं। वाणी में तो लिखा है कीर्तन के अंदर कि ना जप तप ना ध्यान कछु ना जोगारम कष्ट, ध्यान को तो मना किया है कि ना जप तप ना ध्यान कछु ना जोगारंभ कष्ट, जो देखाई ब्रज रास में यही वतन चाल ब्रह्म सृष्ट। तो इतनी चौपाई कहते हैं, लेकिन सिर्फ चौप भाव कितना लेते हैं कि ना ध्यान कछु, सिर्फ इतने का भाव ले लिया उन्होंने कि नहीं ध्यान नहीं करना है, आगे पीछे क्या बात कही पता नहीं। जो आगे ये बात कही गई है कि जो देखाई ब्रज रास में यही वतन चाल ब्रह्म सृष्ट, कम से कम उतनी ही लाइन को तो ले लो। लेकिन नहीं, हमें अपने मतलब का ही लेना है। होता है ये मनुष्य का स्वभाव है, एक ह्यूमन टेंडेंसी बोलते हैं इसको।
कि मनुष्य धर्म के हिसाब से स्वयं को नहीं चलाता है, धर्म को अपने हिसाब से चलाने की कोशिश करता है। मैंने एक उदाहरण दिया था इस संदर्भ में काफी कई साल पहले कि एक व्यक्ति अगर जा रहा हो कहीं रास्ते पर तो उसको दो मूर्ति मिल जाए, दोनों मूर्तियां मिट्टी की है, एक राम की मूर्ति है, एक रावण की मूर्ति है। उसको कहा जाए कि तू एक ही मूर्ति उठाएगा तो वो किसकी उठाएगा? ऑब्वियसली राम की मूर्ति उठाएगा वो, है ना। अच्छा, अब सिचुएशन वही है, लेकिन राम की मूर्ति मिट्टी की है और रावण की मूर्ति सोने की है। अब कहा जाए कि तेरे पास एक ही ऑप्शन है, एक ही मूर्ति उठाने का, तब वो क्या कहेगा कि मूर्ति ही तो है, भगवान थोड़ी है, चलो रावण का ही उठा लेता हूं। और ये सौ प्रतिशत, ऐसा नहीं है निन्यानवे परसेंट लोग सोने की मूर्ति उठाएंगे और एक प्रतिशत मिट्टी की उठाएंगे, ऐसा भी नहीं है। सौ प्रतिशत लोग सोने की ही मूर्ति उठाएंगे। क्यों? क्योंकि पहले धर्म दिखा उनको, लेकिन जब दोबारा धन दिखा तो उन्होंने धर्म को अपने हिसाब से मोड़ दिया और कहा कि अरे मूर्ति ही तो है, कोई भी उठा सकते हैं, ये चेतन परमात्मा थोड़ी है। इसी तरह से यहाँ पर हमारे साथ भी यही बात घटित होती है कि जब एक शब्द लेना है ना ध्यान, उतना तो हमने ले लिया, लेकिन आगे जब ये बात कही गई कि जो देखा है ब्रज रास में, और ब्रज रास में तो हमेशा उनका ध्यान कृष्ण जी में बना ही हुआ था, इसलिए उनको अलग से बैठने की आवश्यकता नहीं थी। यहां अलग से बैठने की आवश्यकता इसीलिए है क्योंकि ब्रज की जैसी स्थिति नहीं है, ब्रज की जैसी स्थिति को बनाने के लिए बैठने की आवश्यकता है। एक बार बैठ जाएं, लगन लग जाए, निरंतरता आ जाए, क्योंकि मैंने कहा था कि दो बातें हैं, सेवा और चितवनी से संबंधित। अब चितवनी के संबंध में जो सवाल था वो ये होता है सुंदर साथ का कि देखिए हम तो वर्षों से बैठ रहे हैं, जब से सरसावा की स्थापना हुई है दो हज़ार पाँच छह में, और जब से स्वामी जी की चर्चा हम सुन रहे हैं पिछले पंद्रह सोलह साल से, चितवनी में तो हम बैठ ही रहे हैं, फिर भी हमें राज्य नहीं मिल रहे हैं। क्यों? इसका मतलब है कि राज्य नहीं मिलेंगे या फिर चितवनी का कोई फायदा नहीं, ये शंका होती है हमारे मन में। तो ये दोनों चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं, सेवा और चितवनी एक दूसरे से अलग नहीं हो सकती। ऐसा नहीं है कि जो सेवा करता है उसको चितवनी की आवश्यकता नहीं है, या जो चितवनी करता है उसको सेवा की आवश्यकता नहीं है। चितवनी का हमें लाभ इसलिए नहीं मिल पा रहा है योग दर्शन में अभी आने वाले दिनों में जब भी हम चर्चा करेंगे, जब भी समय मिलेगा इस विषय में बात करेंगे वैसे, कि ध्यान के रास्ते में आने वाली रुकावटें हैं, नौ बाधाएं हैं, उसके विषय में अलग से चर्चा होगी। लेकिन अभी हमारी जो स्थिति है उसके लिए पतंजलि मुनि ने कहा कि यदि आपको ध्यान लगाना है, यदि आपको चितवनी में एकाग्रता चाहिए, कुछ प्राप्त करना है, तो उसके लिए दो बातें बताई। दीर्घ काल, दीर्घ मतलब लंबे काल अर्थात समय तक, और नैरंतर्य अर्थात निरंतर। स तु दीर्घ काल नैरंतर्य सत्कार सेवितो दृढ़ भूमि। भूमि का मतलब क्या होता है? जमीन, है ना। जैसे कि खासी जान खेड़ी जिमी। हमारे हृदय रूपी भूमि को दृढ़ करने के लिए, पक्का बनाने के लिए, कि जिसमें राज्य का Prem रूपी जो बीज है वो अंकुरित हो सके और वह फलीभूत हो सके, उसके लिए दो काम करने की आवश्यकता है कि ध्यान लंबे समय तक और निरंतर, दोनों करने की आवश्यकता है। लंबा समय तो हो चुका है, कोई पाँच साल से, दस साल से, बारह, पंद्रह, बीस, पच्चीस साल से कर रहे हैं, लेकिन निरंतरता नहीं है हमें। हम ध्यान कब करते हैं? सरसावा के वार्षिक उत्सव में सुबह सुबह सात दिन तक, या पहले पांच दिनों का वार्षिक उत्सव होता था तब, और उसके बाद में चितवनी शिविर में, और अभी अगर कभी मन किया संसार से हम दुखी हुए तब। ये मैं पचानवे परसेंट पंचानबे प्रतिशत सुंदर साथ की बात कर रहा हूँ। हाँ, बाकी पाँच प्रतिशत में से तीन प्रतिशत ऐसे सुंदर साथ हैं जो औपचारिकता में करते हैं कि चलो हमने नियम बना लिया है, संकल्प किया है तो बैठ जाएंगे, और दो प्रतिशत ऐसे बच गए जो वह दिल से करते हैं। हाँ, उनमें कुछ कुछ छोटी मोटी कमियों की वजह से अभी हम उस मंजिल तक नहीं पहुंच पाए हैं। हाँ, उनके लिए आवश्यकता यह है कि मंजिल तक न पहुंचने के कारण घबरा के वापस आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक सामान्य सी बात है कि हम जिस मंजिल को पाने के लिए आधे रास्ते तक पहुंच चुके हैं या पहुंचने वाले हैं, वहां से वापस लौटने का मतलब ये है कि हम आधे रास्ते हमें वापस लौटना पड़ेगा। सोचिए कि लौटने में जितना रास्ता तय करना पड़ता है उतना ही हम आगे बढ़ जाएं तो आधा रास्ता और आगे बढ़ जाएं तो क्या होगा, हम मंजिल तक पहुंच पाएंगे। इसलिए वापस ना लौटे और वाणी तथा बीतक से शिक्षा लेकर के, बीतक में विशेष रूप से दो प्रसंग, कि देवचंद्र जी ग्यारह वर्ष की उम्र में उनके मन में इच्छा होती है परमात्मा को पाने की, और उसके बाद लगातार सिर्फ एक ही लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए, हमारे साथ तो ऐसा नहीं है ना, हमने तो माया को भी पकड़ा हुआ है और राज्य को भी, हमने दोनों नाव में पैर रखे हुए हैं, तो हमें समय लगेगा। देवचंद्र जी ने तो राज्य के अलावा और कोई लक्ष्य रखा ही नहीं था, फिर भी कितना समय लगा? उनतीस वर्ष, है ना। ग्यारह साल से आगे उनतीस वर्ष, मतलब चालीस वर्ष की उम्र में उनको दर्शन हुआ ना। इसी तरह से मिहिर राज जी बारह वर्ष दो महीना दस दिन की अवस्था में देवचंद्र जी के पास पहुंचे और उनको भी दर्शन हुए चालीस वर्ष की अवस्था में, तो उनको भी अट्ठाईस वर्ष लग गए। मैं ये नहीं कहता कि अट्ठाईस वर्ष उनतीस वर्ष लगना निश्चित ही है। अब भैरव सेठ को देख लीजिए, उनकी जागनी तो जल्दी से हो गई थी। हाँ, क्यों हुई? अब ये मत कहना कि भैरव सेठ ने इंद्रावती जी से ज्यादा समर्पण किया या श्यामा जी से ज्यादा समर्पण किया, ऐसा नहीं है। एक मूवी आई थी कुछ समय पहले, मैंने तो देखी नहीं लेकिन कहानी मैंने उसकी पढ़ी है, शायद आपने देख रखी हो, माझी the mountain man, है ना। उसने पहाड़ को चीर करके छेनी और हथौड़े से रास्ता बनाया था, और रास्ता बनाने के बाद पार भी किया होगा उस रास्ते पर। तो पहली बार जो व्यक्ति रास्ता बनाता है और उस पर चलता है उसको अधिक समय लगता है, लेकिन जो उसके पीछे पीछे चलेगा अगर उस रास्ते पर तो उसको आसानी होगी ना। तो देवचंद्र जी ने तथा इंद्रावती जी ने जो रास्ता बनाया है हम सब सुंदर साथ के लिए, हमें तो केवल उस रास्ते पर चलना है, हमें छेनी हथौड़ा लेकर के हाथ में छाले निकालने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी हम उस रास्ते पर चलने के लिए भी आनाकानी कर रहे हैं। इसीलिए इंद्रावती जी इस वाणी के माध्यम से कह रहे हैं कि हमें उस रास्ते पर चलना है। आगे कह रहे हैं कि श्री धाम तणा साथ सांभलो, हूं तो कहूं छु लागिने पाए। कैसे कह रहे हैं इंद्रावती जी? पांव पकड़ करके, पांव पकड़ करके कहने का मतलब कि पूरी विनम्रता के साथ में कह रहे हैं कि मैं परम धाम के सुंदर साथ को, ब्रह्म सृष्टियों को, आप सबको कह रही हूं। क्या कह रहे हैं कि जे रे मनोरथ कीधा आपणे, ते पूरण एणी पेरे थाय। हमने जो भी मनोरथ, मनोरथ का अर्थ है मन की इच्छा, जो भी इच्छा की उसको राज्य ने तुरंत पूरा किया। ब्रज में हमारे मन में जो भी इच्छा होती थी उसको श्री कृष्ण जी के अंदर विराजमान राज्य पूरा कर देते थे।
और लेकिन वो इच्छा कैसे पूरी हो पाती थी, उसके लिए हमने समर्पण भी तो वैसा ही किया था। जैसे हम कहते हैं, और ये बात मैं पहले भी एक दो बार कह चुका हूँ, हाँ कुछ चेहरे नए हैं यहाँ पर, उनके लिए ये बात नहीं लगेगी। हम कहते हैं ना कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। अच्छा, कुछ ज्यादा पाना हो तो, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो ज्यादा पाना है तो ज्यादा खोना पड़ेगा। और अगर हमें सब कुछ पाना है तो एक बार के लिए सब कुछ खोना पड़ेगा, है ना। राज्य को हम सब कुछ कहते हैं ना, हम प्राणनाथ कहते हैं। अच्छा, प्राण से कुछ अधिक होता है? प्राण से अधिक तो कुछ होता नहीं है। हम उनको प्रियतम कहते हैं। प्रियतम का मतलब क्या होता है? एक होता है प्रिय, एक होता है प्रियतर, और एक होता है प्रियतम। इंग्लिश में जिसको हम सुपरलेटिव डिग्री कहते हैं, कि उससे प्रिय कुछ हो ही नहीं सकता। हम एक तरफ कहते हैं तुम आए क्या आया, तुम आए सब आया, मतलब क्या है, राज्य आए तो सब कुछ आ गया। तो इसका मतलब ये कि हमने उनको क्या कह रहा है, क्या कह रखा है कि वो हमारे सब कुछ हैं। हम उनको Prem से प्राणनाथ कहते हैं, प्राण प्रियतम, प्राण वल्लभ, प्राणेश्वर कहते हैं, हमारे सर्वस्व कहते हैं। तो जब हमें सब कुछ पाना है तो एक बार के लिए सब कुछ खोना पड़ेगा। कैसे? देवचंद्र जी ने भी खोया एक बार। भागवत सुनने जब जाते थे, दर्शन होने से पहले एक बार उनके अंदर से भी चेतना निकल गई, प्राण, है कि नहीं? जब उनकी माता ने घणी खम्मा घणी खम्मा कहा, तब वो अवस्था वही थी। इंद्रावती जी ने हबसे की जेल में जब विरह किया तब भी अवस्था कैसी थी कि मैं तो अपना दे रही पर तुम ही राखियो जीव, बल दे आप खड़ी करी कछु कारज अपने पीयू। जब आह सुकी, चौपाई सबको याद है, जब आह सुकी अंग में श्वास भी छोड़ियो संग, श्वास ने भी साथ छोड़ दिया, तब तुम पर्दा टाल के दियो मोहे अपनो अंग। जब हम उनको प्राणेश्वर कहते हैं तो एक बार प्राण भी छोड़ने पड़ेंगे, उससे पहले नहीं मिल सकते। और दुनिया के लोग तो अपने गुरु Satguru के लिए भी कहते हैं कि सिर दिए Satguru मिले तो भी सौदा सस्ता जान, तो हम वो समर्पण क्यों नहीं कर सकते? ब्रज वधुओं की इच्छा इसलिए पूरी होती थी क्योंकि उन्होंने समर्पण भी वैसा ही किया था। माया के सारे काम करते हुए, देखिए अगली चौपाई में देखिए, कि व्रजमा कीधी आपण वातड़ी तेता सघली माहे स्नेह। व्रज में हम जो भी बात करते थे वो सारी बातें प्रेममयी होती थी। और काम करता अति घणो, अति घणा, घणा अर्थात ज्यादा, बहुत अधिक माया के काम करते हुए भी पण खीण नव छोड़ियो नेह। हमने राज्य से Prem करना क्षण भर के लिए भी नहीं छोड़ा, पल भर के लिए भी नहीं छोड़ा। इस कारण हमारी अवस्था ऐसी बन गई कि बांसुरी बजते हुए हम तुरंत छोड़ पाए। अब सोचिए कि ब्रज में ऐसी अवस्था थी और ऐसी अवस्था होने के बावजूद हमें बावन दिन की जुदागी से परीक्षा ली गई। तो यहां भी हमारी कुछ तो परीक्षा होगी। और अंत में, क्योंकि समय पूरा होने वाला है, मैं एक चौपाई लूंगा। इस प्रकरण की छठी चौपाई है, मैंने बीच में दो चौपाई जानबूझ करके छोड़ दी है, आप स्वयं पढ़ लीजिएगा। माहो माहे विचारज करता वातज करता एह। हम सभी आपस में, कृष्ण जी के साथ तो अलग बात है, लेकिन गोपियां भी जब आपस में बात करती थी, विचार करती थी, तो उस समय भी उनकी अवस्था कैसी थी कि आत्म सहुनी एकज दिसे जुजवीते दिसे देह। शरीर अलग अलग दिखाई पड़ते थे, लेकिन आत्मा सबकी एक ही थी। और एक आत्मा होने का मतलब, ऐसे हम बोलचाल में कहते हैं ना, बारह हजार ब्रह्म सृष्टियां गिनती में हम ले आते हैं, लेकिन यहाँ एक आत्म कहने का मतलब ये है कि सभी ब्रह्म सृष्टियों के अंदर वह एकत्व, जिसको हम वाणी की भाषा में वहदत कहते हैं, या सुंदर साथ बोलचाल में उसको वाहिदत कह देते हैं, वह एकत्व की भावना थी। और आज क्या है, इसको मिल रहा है, मुझे नहीं मिल रहा है। इसकी सब सुनते हैं, मेरी कोई नहीं सुनता। इसका सम्मान होता है, मेरा नहीं होता। जबकि होना क्या चाहिए था, जैसी ब्रज की अवस्था थी। यहां अब बात कहां पर आकर के अटक गई है कि राज्य से Prem करने की बात तो सभी करते हैं, लेकिन जब बात आए सुंदर साथ से Prem की, तो वह हम नहीं कर पाते हैं। और ये बात आज लिख करके गांठ बांध लीजिए कि जब तक आप सुंदर साथ से Prem नहीं कर सकते सच्चा वाला, तो राज्य से आप Prem कर ही नहीं सकते। क्योंकि कल भी स्वामी जी ने एक उदाहरण दिया था, एक गुरु के दो शिष्य थे, सुना होगा सबने। दोनों शिष्यों ने आधे आधे अंग बांट लिए कि दाएं तरफ की सेवा एक शिष्य करेगा, बाएं तरफ की दूसरा शिष्य करेगा। अब गुरुजी एक दिन पैर पर पैर चढ़ा करके बैठे, तो पहले वाले शिष्य ने देखा कि मेरे वाले पैर में उसके वाला पैर क्यों चढ़ा है, तो डंडा मार दिया उसके वाले पैर में। दर्द किसको हुआ? गुरुजी को। अब गुरुजी पट्टी लगा करके बैठे हैं, तो पहले वाला शिष्य आया और पूछा, गुरुजी क्या हुआ? गुरुजी ने बता दी।
तो कहा इसकी वजह से इसको दर्द हुआ तो उसको भी तोड़ दिया, दोनों पैर तोड़ दिए। हम भी ऐसा ही कर रहे हैं। हम एक तरफ कहते हैं कि ब्रह्म सृष्टियां राज्य की अंग रूपा हैं, तो ब्रह्म सृष्टियों से Prem न करके अंग से Prem नहीं किया और हम ये दावा कर ले कि हम अंगी से Prem कर रहे हैं, ये संभव नहीं है। सोचिए कि राज्य सभी ब्रह्म सृष्टियों को कहते हैं कि रूहों मेरे तुम्हारा आशिक, एक वचन है कि बहुवचन? रूहों एक वचन है कि बहुवचन है? रूह एक वचन है ना, रूहों तो बहुवचन है। तो राज्य सभी ब्रह्म सृष्टियों को एक जैसा Prem करते हैं, समान Prem करते हैं। और सच्चा Prem किसे कहते हैं? किसी सूफी फकीर ने कहा कि महबूब के महबूब से भी मोहब्बत हो तो वह सच्ची मोहब्बत है। समझ रहे हैं? जिसको हम महबूब कहते हैं, प्रियतम राज्य, राज्य के महबूब है सभी सुंदर साथ, सभी ब्रह्म सृष्टि। तो सबसे यदि हम Prem कर पाते हैं तो सच्चा Prem है, अन्यथा फिर व्यर्थ है। इसीलिए यदि हम Prem और सेवा को सीखना चाहते हैं तो Prem की बात, चलिए सेवा की बात हो गई, Prem की बात इस चौपाई से सीखें कि आत्म सहुनी एकज दिसे जुजवीते दिसे देह। जिस दिन हमने इस एक चौपाई के इन अंतिम दो चरणों को हृदयंगम कर लिया, अपने आचरण में हम ले आए, तो उस दिन से हमारी आत्म जागृति की राह बहुत आसान हो जाएगी। यूं समझ लीजिए कि अभी हम दो हज़ार चौदह पंद्रह वाले यू पी के गड्ढे वाली सड़क पर चल रहे थे, तो सब सुंदर साथ से Prem करने के बाद में हम फिर जो अभी नया नया मथुरा हाईवे बना है ना, उस हाईवे पर चलना शुरू हो जाएंगे। हमारी जागनी की राह उतनी तीव्र गति से आगे बढ़ पाएगी, इसके अलावा और कोई उपाय नहीं है। इसलिए हम सभी सुंदर साथ अपने हृदय में सब सुंदर साथ के प्रति भी Prem लाएं और राज्य के प्रति भी Prem लाएं तथा Prem सेवा तथा और चितवनी के द्वारा राज्य को रिझा करके अपनी अध्यात्म की मंजिल को प्राप्त करें। इसी शुभकामना के साथ में मैं सभी सुंदर साथ से ये आग्रह करूंगा कि आगे आने वाले सात दिनों में हम विभिन्न प्रवक्ताओं के माध्यम से चर्चा सुनेंगे। हमारे अंदर ये नहीं होना चाहिए, कई बार सुंदर साथ में होता है, मैं सुंदर साथ के बीच में भी रहता हूँ, बातें आती रहती है कि हमें इसकी चर्चा अच्छी लगती है, इसकी अच्छी नहीं लगती है, इसकी चर्चा हमारे समझ में आती है, ऐसा नहीं है। आप किसी व्यक्ति से व्यक्तिगत रूप से किसी न किसी मोह में पड़े हुए हैं, इसलिए चर्चा समझ में नहीं आती, क्योंकि बात तो राज्य की हो रही है। स्वामी जी की चर्चा सब पसंद करते हैं, लेकिन स्वामी जी यहाँ आकर के गरुड़ पुराण सुनाने लग जाएं तो पसंद आएगी? नहीं आएगी। स्वामी जी की चर्चा क्यों पसंद आती है? क्योंकि वो राज जी की चर्चा करते हैं। ज्योत्सना माता जी की चर्चा क्यों पसंद आती है? क्योंकि वो राज जी की चर्चा करती हैं। इसका मतलब पसंद किसको कर रहे हैं हम? राज जी को कर रहे हैं ना, किसी व्यक्ति को थोड़ी पसंद कर रहे हैं। इसलिए आगे आने वाले सातों दिनों में जिनके भी माध्यम से हम वाणी को सुने या वाणी से संबंधित कोई भी बातें सुने, उनको दिल से सुन करके किसी भी प्रकार की व्यक्तिगत वैमनस्यता को किनारे करते हुए हम राज्य को अपने हृदय में पाने का प्रयास करें, तभी हमारी आत्मजागृति संभव होगी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। सभी सुंदर साथ मिल करके इस चौपाई को दोहराएंगे ताकि सुंदर साथ को चौपाई याद हो सके। माहो माहे विचारज करता,
माहो माहे विचारज करता,
वातज करता एह,
वातज करता एह,
आतम सहुनी एकज दिसे,
आतम सहुनी एकज दिसे,
जुजवी ते दिसे देह,
जुजवी ते दिसे देह, देह।
जुजवी ते दिसे देह। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की।